Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आइए शुरू करते हैं आज की daily current affairs MCQs की वीडियो और देखते हैं आज के प्रश्न। पहला प्रश्न है, गंगा पुष्कर आराधना कहाँ हो रही है? पहला ऑप्शन है हैदराबाद, दूसरा ऑप्शन है चेन्नई, तीसरा ऑप्शन है वाराणसी, चौथा है मुंबई। इस प्रश्न का उत्तर है सी। अब हम इसकी व्याख्या देखेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 29 अप्रैल को काशी तेलुगु संगम गंगा पुरस्कार आराधना को वर्चुअली संबोधित करेंगे। कार्यक्रम वाराणसी में आयोजित किया जाएगा, जहां उस दिन शाम 6 बजे से रात 9 बजे तक सांस्कृतिक कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया है। गंगा पुष्करालु पूर्वजों को प्रार्थना करने के लिए एक 12 दिवसीय कार्यक्रम है। 22 अप्रैल को शुरू हुआ और 3 मई तक वाराणसी में जारी रहेगा। यह त्योहार हर 12 साल में मनाया जाता है। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से बड़ी संख्या में तीर्थयात्री इसमें भाग लेने काशी आते हैं। काशी तमिल संगमम के बाद वाराणसी में हाल ही में आयोजित यह दूसरा कार्यक्रम है। दूसरा प्रश्न, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन की बात कार्यक्रम में शामिल विषयों और लोगों के आधार पर हास्य पुस्तक श्रृंखला का प्रकाशन कौन करेगा? पहला विकल्प है अमर चित्र कथा, दूसरा है पेंगुइन रैंडम हाउस, तीसरा है हार्पर और चौथा है बालभूमि। इस प्रश्न का उत्तर है ए। अब हम इसकी व्याख्या देखेंगे। केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय प्रधानमंत्री मोदी के मन की बात कार्यक्रम में शामिल विषयों और लोगों पर आधारित 12 भाग की कॉमिक बुक श्रृंखला को जारी करेगा। परियोजना अमर चित्र कथा द्वारा कार्यान्वित की जाएगी और अंग्रेजी में जारी की जाएगी। इसके बाद 12 भारतीय भाषाओं में अनुवाद किया जाएगा इस किताब का। 30 अप्रैल को प्रसारित होने वाले मन की बात कार्यक्रम की 100वीं कड़ी को चिन्हित करने के लिए यह निर्णय लिया गया। सांस्कृतिक मंत्रालय 29 अप्रैल से दिल्ली के लाल किले और प्रधानमंत्री के संग्रहालय सहित SSI के 13 प्रतिष्ठित स्मारकों के प्रयोजन मैपिंग शो भी आयोजित करेगा। पहल लोगों में प्रेरित करने और राष्ट्र निर्माण की दशा में उनकी लोकप्रिय कल्पना को पकड़ने के लिए प्रधानमंत्री के संदेश और सुझावों को दोहराएगी। अगला प्रश्न, नई दिल्ली में मिलेट एक्सपीरियंस सेंटर की स्थापना करने वाली संस्था का क्या नाम है? पहला ऑप्शन है भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, दूसरा है National Agricultural Cooperative Marketing Federation of India Limited NAFED, तीसरा है राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक और चौथा है भारतीय बाजरा अनुसंधान संस्थान।
इस प्रश्न का उत्तर है बी। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने National Agricultural Cooperative Marketing Federation of India Limited के सहयोग से नई दिल्ली के दिल्ली हाट में बाजरा अनुभव केंद्र का शुभारंभ किया। MEC का उद्देश्य बाजरा के बारे में जागरूकता बढ़ाना और आम जनता के बीच इसे अपनाने के लिए प्रोत्साहित करना है। यह पहल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में बाजरा के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2023 के उत्सव के अनुरूप भारत को बाजरा के लिए एक ग्लोबल हब बनाने की दिशा में एक कदम है। MEC का एक अनूठा भोजन अनुभव प्रदान करता है और ग्राहक स्थानीय बाजरा स्टार्टअप से विभिन्न प्रकार के रेडी टू ईट और रेडी टू कुक उत्पाद भी खरीद सकते हैं। MEC बाजरा के आहार संबंधी लाभों को बढ़ावा देता है और श्री अन्न को पोषण शक्ति के रूप में लोकप्रिय बनाता है। चौथा प्रश्न, ई जेल प्लेटफॉर्म पर जमानत आदेश साझाकरण मॉड्यूल परियोजना का उद्देश्य क्या है? पहला ऑप्शन है ऑनलाइन ट्रैफिक कोर्ट की कार्रवाई के लिए एक मंच प्रदान करना। दूसरा है ऑनलाइन आपराधिक अदालती कार्रवाई के लिए एक मंच प्रदान करना। तीसरा ऑप्शन है ऑनलाइन सिविल कोर्ट की कार्रवाई के लिए एक मंच प्रदान करना। या फिर चौथा ऑप्शन है कैदियों विचारधारियों को डिजिटल रूप से हस्ताक्षरित कर जमानत आदेशों को साझा करने के लिए उच्च न्यायालय और जिला अदालतों के लिए एक मंच प्रदान करना। इस प्रश्न का उत्तर है डी। भारत के मुख्य न्यायाधीश DY Chandrachud ने वर्चुअल रूप से दिल्ली उच्च न्यायालय को दो IT परियोजनाओं का शुभारंभ किया। परियोजनाओं में प्रतियोगिता वाले ट्रैफिक चालान के लिए डिजिटल कोर्ट और ई जेल प्लेटफॉर्म पर जमानत आदेश साझाकरण मॉड्यूल शामिल हैं। Digital traffic court virtual court पर लगे गए चालानों का फैसला करेंगे और ऑनलाइन कार्रवाई भी करेंगे। दूसरी पहल देश में किसी भी जेल में बंद कैदियों को डिजिटल रूप से हस्ताक्षरित जमानत आदेशों को साझा करने के लिए उच्च न्यायालय और जिला अदालतों के लिए एक मंच प्रदान करेगी। मुख्य न्यायाधीश ने इंटरनेट की खाई को पाटने के लिए ई सेवा केंद्र स्थापित करने की आवश्यकता का सुझाव दिया और यह सुनिश्चित करने के लिए कि बिना इंटरनेट के नागरिक अदालती सेवाओं का लाभ उठा सकें। उन्होंने सुझाव दिया कि जेल परिसर में ई सेवा केंद्र भी स्थापित किए जाएं ताकि वहां बंद लोगों को सेवाएं प्रदान की जा सकें। अगला प्रश्न है, गम अरबी क्या है? हमारे विकल्प हैं, पहला, एक प्रकार का वृक्ष जिसका उपयोग फर्नीचर बनाने के लिए किया जाता है। दूसरा, यह एक सॉफ्ट ड्रिंक, कैंडी और सौंदर्य प्रसाधनों में से एक प्रमुख घटक है। तीसरा, मध्य पूर्वी व्यंजनों में इस्तेमाल होने वाला एक प्रकार का मसाला। और चौथा, इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के उत्पाद में प्रयुक्त सामग्री।
इस प्रश्न का उत्तर है बी। गम अरबी कई उपभोक्ता उत्पादों में एक प्रमुख घटक है, जिसमें सॉफ्ट ड्रिंक, कैंडी और सौंदर्य प्रसाधन शामिल हैं। दुनिया की गम अरबी की लगभग 70% आपूर्ति सूडान के सहेल क्षेत्र से होती है, जो वर्तमान में संघर्ष का सामना कर रहा है। कोका कोला और पेप्सी जैसी कंपनियां कुछ समय से गम अरबी की आपूर्ति का भंडारण कर रही हैं, लेकिन मौजूदा भंडार केवल 3 से 6 महीने तक ही चल सकता है। सूडान में संघर्ष के कारण गम अरबी का व्यापार रुक गया है और जमीन पर संपर्कों के साथ संचार मुश्किल हो गया है। सॉफ्ट ड्रिंक में गम अरबी का कोई विकल्प नहीं, जहां ये अवयवों को अलग-अलग होने से रोकता है। ये थे आज के हमारे करंट अफेयर के प्रश्न। अब हम आपसे अगली वीडियो में मिलेंगे। आप प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.